और दोस्तों भारत में लॉंच हो गया है Vivo S1 Pro काफी टाइम से लोग इसका वेट भी कर रहे थे क्यों वेट कर रहे थे दोस्तों मैं आपको बता दू क्योंकि Vivo जो है न वो हर बार कुछ ना कुछ यूनिक करने के लिए जा रहा जाता है इस बार उन्होंने इस स्मार्टफोन के साथ यूनिक किया है वो किया है इनके कैमरे बेक में आपको चार कैमरे देख रहे को मिलेंगे लेकिन इस बार चौकूर वाले मतलब कुछ डिजाइन हटी के दी गई है तो उन्होंने ये इस smartphone के साथ कुछ unique किया है जो कि किसी smartphone के साथ नहीं आ रहा है लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दो इसकी price हो है वो price 199990 पे रखी है जिसका एक ही वेरेंट है 8GB 120, 8GB storage के साथ क्या दोस्तों आपके लिए ये smartphone value for money smartphone है या नहीं है क्या आपको दोस्तों ये smartphone इस time पर खजिना चाहिए या नहीं खरने चाहिए सारे doubts दोस्तों मैं आपके इस video में clear करने वाला हूँ वीडियो last तक जो उसे देखते रही है नमस्कार दोस्तों मैं सिभम चोहान एक बर आपका फिर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ हमारे बास्विट टेक्चल पे जब फरेंट सबसे पहले मैं बात करूँ है यहाँ पे वीवो S1 Pro के design, display और build quality तो no doubt design काफी ज़्यादा अच्छी देखने को मिल रही है आपको इसमें back में 4 camera वो भी चौकर वाले दिखने को काफी ज़्यादा अच्छे लगते हैं बात करने दोस्तों यहाँ पे इसकी build quality तो इसमें आपको polycarbonate की body देखने को मिल जाती है इतनी price में कम से कम glass की body तो आनी ही चाहिए थी और हाँ बात करने दोस्तों इसकी display गी तो 6.38 इंच की super remote display देखने को मिल जाती है इन display fingerprint sensor देखने को मिल जाती है तो display काफी ज़्यादा अच्छी आपको देखने को मिल जाती है और हाँ दोस्तों ये smartphone एकी variant पे launch किया गया है 8GB 128GB stories के साथ आ रहा है जिसकी कीमत 1990 पे रखी है इस smartphone को आप Amazon, Flipkart या offline से भी purchase कर सकते हैं लेकिन purchase करने से पहले इस video को अंते तक देखे हैं उसके बाद purchase कर सकते हैं अब बात करने दोस्तों यहाँ पे इसकी battery के बारे में तो इसमें आपको 4500 mh की battery देखने को मिल जाएगा टाइप C port के साथ आएगा 3.5 mm audio jack भी देखने को मिल जाएगा 18 watt का इसमें आपको fast charger आपको देखने को मिल जाता है और बात करें दोस्तों यहाँ पे इसके processor की तो इसमें आपको Qualcomm का Snapdragon 665 वाला chipset आपको देखने को मिल जाएगा जोकि बिलकुल भी अच्छा नहीं है इस price में क्योंकि 19 या 20,000 रपे की price में आपको snapdragon का 665 processor देखने को मिल जाता है इतना processor तो आपको 10,000 रपे के price में भी देखने को मिल जाता है हाँ दोस्तों बात करें इसकी camera की तो back में आपको इसमें 4 camera देखने को मिल जाता है लेकिन दोस्तों इन से भी अच्छे camera और smartphone में आ रही है आप Redmi Note 8 Pro को देख लीजिए उसमें आपको 64 megapixel का camera देखने को आपको मिल जाता है primary sensor और इसमें भी आपको quad camera दीए गए है उसकी कीमत 15,000 रपे है वहीं दोस्तों Realme XCV आपको देखने को बलता है 64 megapixel quad camera के साथ इवन यहाँ पे Realme का एक नया smartphone Realme X2 भी आपको देखने को बलता है जिसमें आपको 64 megapixel quad camera smartphone देखने को बलता है उसकी price भी तो 17,000 रपे है यहाँ पे इसकी price 19 या 20,000 रपे रखने का तो कोई सवाली पैदा नहीं होता है क्योंकि इससे ज़्यादा अच्छचे camera और companies लेकर के आ चुकी है तो definitely मुझे नहीं लगता है कि इसके features बहुत ज़्यादा अच्छे दीगे है क्योंकि इसकी price को लेकर गे अगर यह smartphone 12 या 13,000 रपे की price में launch होता तो definitely लोग इसको consider करते खरीदते भी लेकिन 19 या 20,000 रपे price बहुत ज़्यादा हो जाती है वो भी Snapdragon 665 के जाथ मैं दोस्तों आपको बिल्कुल भी recommend नहीं करूँगा इस smartphone के लिए और हाँ दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के साथ share करें ताकि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस smartphone को खरीदने बाले होंगे तो उनको किलिया तरीके से पता चल जाए कि इस smartphone से भी अच्छे smartphone market में available है इवन यहाँ पे अगर आप Vivo के ही fan है तो Vivo का G1 Pro X ले लीजिए तो उसमें आपको 16-70,000 रुपी में इससे ज़्यादा अच्छे-च्छे features आपको देखने को मिल जाते हैं रैसे आपका क्या ख्याल है इस smartphone को लेकर करके हमें comment section में जहुसे बता दिए और दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like कर देना चैनल पे पहली बार आए है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करगे बेल वाले आकन को प्रेस करना है और हाँ ओल पे कलिक करना ताकि मेरे सब वीडियो को नेटिव के सब्सक्राइब को 100% मिल दे रहे मैं मिलूँ आपको नेटिरसिंग वीडियो को साथ अब तक के लिए गुडबाए